एक बार की बात है, भिंडी अपने कमरे में उदास बैठी होती है। शीशे में देख के भिंडी खुद से कहती है, मेरा तो किसी काम में मन ही नहीं लगता है। ऐसा करती हूँ, ढेर सारा मेकअप कर लेती हूँ और बाहर थोड़ा घूम कर आती हूँ। भिंडी ये कहकर ढेर सारा मेकअप कर लेती है और टिप टॉप बनकर घूमने निकल पड़ती है। आलू अपने सभी दोस्तों से कहता है, देखो भाइयों, हमें मेहनत करनी है और इसीलिए हमें काम करना होगा। ये सब सुनकर भिंडी छुप जाती है कि कहीं आलू उससे काम करने के लिए ना कह दे। लेकिन बैगन की नजर भिंडी पर पड़ती है और वो कहता है, अरे भिंडी वहाँ कहाँ छुप रही हो, हमारे साथ आओ, देखो आलू क्या कह रहा है। हाँ हाँ आती हूँ। अरे भिंडी ये क्या, तुमने इतना सारा मेकअप क्यों किया हुआ है? हमें तो यहाँ काम करने की बात करनी है और तुम ऐसे मेकअप लगाकर घूम रही हो। हाँ मेरा काम करने में मन नहीं लगता है, इसलिए मैंने सोचा मैं मेकअप ही कर लूं। अच्छा ठीक है, ये मेकअप छोड़ो, हम लोग काम के सिलसिले में बात कर रहे हैं, हमें ढेर सारी मेहनत करनी है, इसीलिए हम अलग-अलग स्टॉल्स लगाएंगे। तुम क्या करोगी? ना पापा ना, मैं कुछ नहीं करूंगी, मुझे तो मेकअप से ही फुर्सत नहीं मिलती है, तो मैं ये सब काम क्यों करूं? हाँ मुझे कोई काम नहीं करना है, मैं तो चली। ये कहकर भिंडी इतरा कर वहाँ से चली जाती है। लौकी, बैगन, आलू ये सभी लोग काम करने पर लग जाते हैं और अलग-अलग स्टॉल्स खोल लेते हैं। सभी लोगों की खूब बिक्री होती है, सभी बहुत मजे करते हैं, लेकिन भिंडी अकेले कमरे में बस मेकअप ही कर रही होती है। मेकअप कर कर के भिंडी इतनी थक जाती है कि वो सबसे मिलने जाती है और सबको खुश देखकर वो कहती है, इसमें क्या खुशी है, भला इतनी मेहनत करके भी कोई खुश रहता है? मैं तो मेकअप करके ही खुश रहती हूँ, मुझे तो बड़ा मजा आता है। <laughs> क्या भिंडी, मेकअप करके भी कोई खुशी मिलती है? ये देखो हमारे पास कितने पैसे हैं, ये सब हमारी मेहनत का फल है और तुम तो बस मेकअप करके ही घूमती हो, इसमें भला क्या फल है। तभी अचानक से जोर से बारिश होने लगती है और भिंडी का सारा मेकअप उतर जाता है। सभी लोग भिंडी को देखकर चौंक जाते हैं और जोर जोर से हंसने लगते हैं। आलू कहता है, हा, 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 देखा तुम्हारे इस मेकअप का कमाल, बारिश की कुछ बूंदों ने तुम्हारे मेकअप को ही खत्म कर दिया, लेकिन हमारी मेहनत तो अभी भी है और अब हम बहुत खुश हैं। क्या तुम लोग खुश हो? लेकिन ये मेरा मेकअप तो उतर गया, अब मुझे फिर से मेकअप करना पड़ेगा। अरे भिंडी, मेकअप को छोड़ो और मेहनत पर ध्यान दो। लगता है तुम सही कह रहे हो, इस मेकअप से मैं तुम लोगों से दूर हो गई और मुझे सिर्फ मेकअप मेकअप करने से क्या मिल रहा है? तुम लोगों से दूरी और मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, सारे पैसे मैंने मेकअप पर ही खर्च कर दिए, मुझे माफ कर दो, क्या मैं भी स्टॉल लगा सकती हूँ? तभी बैगन जवाब देता है और कहता है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, अगर तुम मेहनत से काम करोगी तो हम तुम्हें अपने स्टॉल्स में ले लेंगे, लेकिन वहाँ मेकअप करके मत आना। <laughs> सभी लोग जोर जोर से हंसने लगते हैं। भिंडी मेकअप करना छोड़ देती है।
और स्टॉल्स लगाने में मेहनत करती है। ऐसे भिंडी के पास ढेर सारे पैसे हो जाते हैं और अब वो खुश रहती है, सभी लोगों के साथ मिलकर रहती है। दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी कहानी, हमें कमेंट करके बताएं। ऐसी कहानियां पाने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।